सुनिए, मेरा नाम रोहन है, क्या आप मुझे बता सकती हैं कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती हैं? हाँ, बिल्कुल, मेरा नाम गीता है, और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योक्त एक कंप्यूटर है, जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में, बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का भुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती हू अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रूत नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने हेदू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगएर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इन्टरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ यह तो अश्यरे जनक है कि हम यह सारी सुविधाएं गाउं में भी प्राप्त कर सकते हैं हाँ, इंटरनेट के जरीए यह सभी सुविधाएं आप अपने गाउं में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट की सुविदा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है किया यह सत्य है हाँ रोहन न केवल मुबाइल फोन बलकि आजकल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं यह सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है कि आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिल्कुल रोहन, कृपया बैट जाईए, मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ, बाकी आप लोग भी बैट जाईए, जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है, कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है, जिसका उप्योग, आकडों, वसूचनाओं के संकलन, वप्रसंसकरण के लिए किया जाता है हम कम्प्यूटर से क्या क्या कर सकते हैं? कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वह मित्रों से जुड़ा जा सकता है Rail ticket भूक कर आई जा सकते हैं Bank खाते में LinkedIn किया जा सकता है सुचनाय एक अत्रत की जा सकती है खेल खेले जा सकते हैं गाने सुने जा सकते हैं और Cinema, पिच्छर देखी जा सकती है अब हम computer वो उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं A computer is divided into two parts Hardware and Software आपका मतलब है कि स्क्रीन पर दिखने वाले सभी आइकन्स सॉफ्ट्वेर होते हैं हाँ रोहन, सॉफ्ट्वेर कंप्यूटर में प्रोग्राम होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकरनों के विशय में जानना चाहिए जिनसे कम्प्यूटर बनता है कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं पहला, Input Device दूसरा, Processing Device तीसरा, Output Device जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक, उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने निर्देश अत्वा सूचनाई संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चित्रों को देखो ये कुछ इनपुट डिवाइसे हैं जिनका प्रयोग कम्प्यूटर में होता है ये इनपुट डिवाइस निम्न है पैन ड्राइव, माउस, कीबोर्ट, सीडी, माइक्रोफोन कीबोर्ट और माउस प्रात्मेक इनपुट डिवाइसे हैं सामाने कीबोर्ट के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवम विशेश बटन अवश्य होते हैं आप मुझे बताएंगी की इन विशेश बटनों का प्रयोग किस ले किया जाता है अंक बटनों की सहायता से कैलकुलेटर की भाती कम्प्यूटर में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में Page Up बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है। प्रोग्राम में Page Down बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है। प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है। प्रोग्राम में end बटन करसर को विशय के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कंप्यूटर में पठनीय विशय में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेख संपादन प्रोग्रामों, इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेख में शबदों को भरने और लिखावट पर शबदों के पुनरलेखन में होता है ये चार बटन किसका हम के लिए प्रयोग किये जाते है? ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन कहलाते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में दाईं की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर दाईं की और ले जाता है क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिश्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं ज्यादतर प्रोग्रामों में इसके बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है कंट्रोल और अल्टरनेट पटन क्रिया परिवर्थन बटन है जो ज्यादतर प्रोग्रामों में विशिष्ट कारे और माउस की क्रिया को या तो परिवर्थित कर देते हैं या तो बढ़ा देते हैं विंडो बटन विंडोज के स्टार्ट मिनू को सक्रिय कर देता है यह बिलकुल वैसे ही होता है जैसे की Task Bar के Start बटन पर क्लिक करने से होता है अब तक हमने Keyboard के विभिन बटनों के बारे में सीखा अब हम Mouse के बारे में सीखते हैं Mouse एक दिखाने निर्देशन करने वाला यंत्र है जिसका प्रयोग, computer screen पर दिखने वाले विशे, icons को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है आप देखेंगे कि जैसे ही mouse चलाया जाता है, वैसे ही mouse चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर screen पर चलता है इस तीर को pointer कहते हैं pointer की सहायता से computer को प्रक्रिया के लिए data वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं mouse पर दो बटन भी होते हैं, बाया बटन और दाया बटन mouse के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये mouse द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं mouse के बाया बटन को एक बार दबा कर screen पर किसी प्रोग्राम को चुना जा सकता है mouse के बाया बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया जा सकता है mouse के दाया बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मेनू खुलेगा घूमने वाला चक का screen पर page को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है उसी तरह computer में वह यंत्र जो data संग्रहन और संद्रक्षन को नियंत्रित करते हैं वह processing device कहलाते है computer, processor या CPU process की जाती है फिर computer की memory या RAM में संद्रक्षत की जाती है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है monitor screen है जिसका प्रयोग output जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है monitor दो तरह के होते हैं cathode ray tube और flat panel display printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे soft copy कहते हैं और उसे छापकर निकालता है जिसे hard copy कहते हैं computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को soft copy कहते हैं तथा उसे के छपे हुए को hard copy कहते हैं printer तीन तरह के होते हैं inkjet printer, laser printer और dot matrix printer speaker एक output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं speaker के बिना हम गाने अथवा आवाज विश्यों आधी को सुन नहीं सकते headphone computer से आवाज आउटपुट देता है ये speaker की तरह होते हैं, किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती आउटपुट सुन सकता है projector एक आउटपुट यंत्र है, जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर projector का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की input, processing व आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़ेदार गती विधी में भागें प्रतेक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास दीदी, computer, sire data कहां संचित करता है? जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्चक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह computer data संचित करता है जिसे computer memory कहते हैं computer की memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य memory और दुतियक memory मुख्य प्राथमिक memory बहुत तेज है इसे RAM कहते है इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है computer की गती RAM पर निर्भर करती है data और निर्देश मुख्य memory में संचित रहते हैं जहां से ये process कर result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते है RAM वह memory होती है जहां सारे प्रोग्राम संचित किये जाते हैं computer की गती RAM पर निर्भर होती है cache memory वह memory है जो RAM का अंग होती है और processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक memory सीमित होती है इसलिए असीमित data को सुरक्षित करने के लिए दुईत्यक memory का प्रयोग करते हैं चुकि computer दुईत्यक memory पर सुरक्षित data को सीधे process नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ device हैं जो दुईत्यक memory की तरह कारे करती है pen drive, hard disk और DVD तो एक computer data को अबने memory में कैसे सुरक्षित करता है computer सभी सुचनाएं केवल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थाद 1 अथवा 1 0 को bit कहते है 8 bits के group को 1 byte कहते है इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं software कहलाते है software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है software दो प्रकार के होते हैं application software और system software application software वो program होते हैं जो उप्योग करता को computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw application software के उदाहरन है जो program computer hardware से सीधे जुड़े होते हैं system software कहलाते हैं computer चलाने के लिए आपको एक operating system की आवश्यक्ता होती है जो एक system software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस activity में भाग लेते हैं प्रतेक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूगी सबसे पहले मैं आपको computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह monitor है यह television की तरह है और इसकी screen पर output देखा जाता है यह system box है इसमें central processing unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही computer का मुख्य दिमाग होता है यह keyboard और mouse हैं यह दोनो input device हैं जिसके द्वारा computer में data भरा जाता है computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे maze पर रखिए तब system box के बगल में monitor रखिए system box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाईसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिने port कहते हैं अब इस तरह से monitor system से जोड़ा जाता है system box video port को VGA port कहते हैं इससे monitor को जोडने वाले तार को VGA cable कहते हैं VGA cable के एक सिरे को system के VGA port से तथा दूसरे को monitor से जोड़ा जाता है keyboard दो प्रकार के connector वाले होते हैं PS, two connector अथवा USB connector keyboard को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोड़ा जाता है mouse को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप printer को जोड़ना चाहते हैं तो उसके connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर port अथवा USB port को system के उप्युक्त port में जोड़ दें अब हम computer को बिजली के main board से कैसे जोड़ सकते हैं computer दो बिजली supply के तारों के साथ आता है एक बिजली supply तार को system unit के बिजली supply plug में तथा दूसरे तार को monitor के port से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के port से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि computer को कैसे जोड़ते हैं बिल्कुल computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले system unit वो monitor दोनों की बिजली supply चालू करें तब system unit का power button दबा कर उसे चालू करें वो monitor का power button दबा कर उसे चालू करें अब कुछ ख़न इंतिजार करें और देखें कि monitor पर display आने लगा है इसे boot screen कहते हैं धीरे धीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता पहली बार न केवल computer को देखा है बलकि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, computer के विशे में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाहता हूँ पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कार्यों वो उप्योगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक मुबाइल फोनों में कई तरह की विशिष्टाएं होती हैं, जैसा की इंटरनेट, खेल, क्यामरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह फोन स्मार्टफोन कहलाते हैं, कुछ मुबाइल फोनों में दो-दो सिम कार्ट एक साथ ही फिट हो जाते हैं इन्हें डूल सिम फोन कहते हैं, फोन के विभिन अंगों को देखें गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि फोन में सिम व बैटरी कैसे डालते हैं? बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला फोन को स्विच आफ कर दें और पीछे का कवर निकाल दें, उसके बाद फोन की बैटरी निकाल दें, तब सिम खांचे में सिम डाल दें, अंत में बैटरी वक कवर पुनह लगा दें, और फोन को चालू करें बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें, पहला चार्जर को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं, तब चार्जर को फोन में लगाएं, कुछ समय बाद जब मुबाइल बैटरी फुल दिखाए, तो पहले चार्जर को फोन से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि फोन के बटनों को लॉक वो अनलॉक कैसे किया जाता है हमें बटनों को लॉक क्यों करना चाहिए चाचा जब आप लंबे समय तक फोन का प्रयोग न कर रही हूँ तो उसे लॉक करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है फोन लॉक करने के सिलेक्ट मेनू पर जाईए और स्टार बटन दबाईए अब यह लॉक कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए फोन का अनलॉक बटन दबाईए और तब स्टार बटन दबाईए में पास ये नया मोबाइल है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेष्टाएं कैसे देखे आप अपने मोबाइल के विशेष्टाएं देखने के लिए पहले मिनू आइकन चुएं या मिनू बटन दबाएं जिससे फोन के सारे फीचर दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे आइकन को चुएं या बटन को दबाएं पुनहा आरंब में जाने के लिए होम आइकन को चुएं या बटन को दबाएं Basic Phone अथवा Touch Screen Phone, Ring Tone, घंटी बदलने के लिए नेमन प्रक्रिया अपनाए Basic Phone के लिए पहले मिनू चुने, फिर Setting, तब Tone चुने और फिर खिसक कर Ring Tone पर जाए तब ग्यालरी खोलने के लिए खिसक कर ग्यालरी पर जाए जहां पर कई Ring Tone की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छा अनुसार Tone का चैन कर सकते हैं Touch Screen Phone, Ring Tone बदलने की प्रक्रिया पहला Home आइकन को चुए, फिर Menu आइकन को चुए फिर Personalization Settings आइकन को चुए, फिर Setting आइकन को चुए फिर Profile Setting आइकन को चुए तब Ring Tone या Notification Ring Tone आइकन को चुए तब Ring Tone की सुची में खिसक कर अपनी इच्छा अनुसार Ring Tone चुए तब ठीक OK आइकन को चुए मैं अपने फोन में Alarm सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी Alarm सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं? निम्न प्रक्रिया से आप स्वेम कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले मेनू में अनुपयोग चुने फिर Alarm घड़ी उसके पश्चात Alarm का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर Ring Tone पर जाएं यदि आप Alarm को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं तब घड़ी को चुएं तब Alarm को चुएं Alarm का समय सेट करके सेव चुने दी दी क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती हैं? हाँ जरूर मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक compact device है जो एक smartphone अत्वा एक laptop अत्वा computer की तरह है आजकल टेबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उपयोग के कारण बहुत लोकप्रिये हो गए हैं इनका उपयोग हम internet पर browser, mail चेक करना, download और किताबें पढ़ने, गेम खेलने, वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टाबलेट विभिन प्रकार के होते हैं यहाँ पर कुछ है बुकलेट टाबलेट PC का सबसे सरलतम रूप है जो किताब की तरह तिकता है इस डिपाइस के दोनों तरफ डिस्पले होता है और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारेख करती है यह हस्तलेक को पहचानने वाला सॉफ्टवेर होता है जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते है स्लेट सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला टाबलिट पीसी है जो अधिकतर मनुरंजन के लिए फिल्म देखने के लिए इंटरनेट चलाने के लिए वीडियो देखने वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोक किया जाता है कनवर्टिबल टाबलिट लगभग पारम परिक लैप्टॉपों की तरह के ही होते है इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्पले होता है जिसे 180 डिगरी तक घुमाया भी जा सकता है हाइब्रिड टाबलिट में स्लेट और कनवर्टिबल टाबलिट दोनों के सबसे अच्छी विशेशताएं सम्मिलित होती है हाइब्रिड टाबलिट अलग हो सकने वाले कीबोर्ड के साथ आते हैं जो की दिये गए स्लोट के जरिए स्लेट पीसी में जोड कर टाबलिट पीसी में बदले जा सकते हैं एक ड्रग्ड टाबलिट उन उपयोग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं इनकी अंदर की हाड ड्राइव जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्ववच इन्हें काफी टिकाऊ बनाता है यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अती आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपयोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6 से 7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक की बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं? इन चर्णों का अनुसरन करो पहला केबल को चार्जिंग हेड में लगाए और प्लग को स्टांडर्ड AC पावर में लगा दें डिवाइस अपने आप चार्ज होने लगती है डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए डिवाइस में उर्जा संरक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें पहले पावर बटन को कुछ खशन के लिए दबा कर रखें तब टाबलेट को बंद करने के लिए मैनू खुलने पर दिखाई देगा तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मैनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड करके कस्टुमाइज कर सकते हैं अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अथवा बाएं खिसकाएं तो तुमने सीखा कि कैसे लैप्टॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं प्रतिक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज सही है अच्छा प्रयाज